एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? So welcome to my YouTube channel. आज हिस्ट्री का क्विज़ है। सो, मैंने आपको कल ही बोला था कि मेरे चैनल पे क्विज़ होगा, तो जिस जो कोई नया है, जो नया वीडियो मेरा देख रहा है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो भी मैं क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछूंगी तो आपने अपना जो स्कोर है वो कमेंट सेक्शन में लिखना है कि आप सबको कितना स्कोर आया है। So let's start. Question number one, that is battle of Hydaspes was fought between. जो बैटल ऑफ हाइडपस है वो किस किस के बीच में हुआ था? अलेक्जेंडर या पोरस के बीच में, ऑप्शन बी है अलेक्जेंडर या अम्भी के बीच में, ऑप्शन सी है पोरस या अम्भी के बीच में, या ऑप्शन डी है नन ऑफ these. Hope आपने आंसर कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question two, first sermon of Mahavira was at. First sermon जो महावीरा का हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? Option A Rajgriha, option B Pava, option C Vaishali या ऑप्शन डी बनारस। सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option B, that is Pava. Question three है, which of the following was not included in the three ratnas of Mahavira the way to nirvana. इनमें से कौन सा थ्री रत्ना या थ्री जिवल्स नहीं है महावीरा के जो निर्वाणा की तरफ ले जाते हैं? Right faith, right knowledge, right position या राइट कंडक्ट। होप आपने कर लिया होगा। सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option C. The twenty third Tirthankara of Jainism was. Twenty third Tirthankara कौन थे जैनिज्म के? ऋषभ देव थे, पार-, पार्श्वनाथ थे, महावीरा थे या सुमंतीनाथ थे? सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option B, that is Parshvanath. And Rishabh जो देव थे ये थे फाउंडर ऑफ जैनिज्म। महावीरा जी जो थे ये थे ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकरा। नेक्स्ट है the symbol of Rishabh Dev was. Rishabh Dev का सिंबल क्या है? Elephant, bull, moon and fish. So ये प्रीवाई क्यूज भी हैं इसमें कुछ इंक्लूडेड, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो भी आप ये ट्वेंटी फोर तीर्थंकरास के बारे में पढ़ रहे हो तो आपको इसके सिंबल्स भी पढ़ने हैं। सेकेंडली मैंने आपको बुद्धिज़्म के लिए भी बोला था कि बुद्धिज़्म की लाइफ में जो जो चीज़ें हुई थी गौतम बुद्धा की लाइफ में, तो उन्होंने अपनी लाइफ की चीज़ों को सिंबल से डिनोट किया था। तो मैंने आपको उसके लिए भी बोला था कि उन सिंबल्स को भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सो ऋषभ देव का सिंबल क्या था? एलिफेंट था, बुल था या मून या फिश?
सो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, क्या था? Bull. The symbol of Janma related which events of the Buddhist life. तो बुद्धास की लाइफ में जो जन्मा जो था वो सिंबल किससे रिलेटेड था? हॉर्स, व्हील, स्तूपास या लोटस एंड बुल। सो इसका करेक्ट आंसर है answer D, lotus and bull. So आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये चीज़ें भी बतानी है कि हॉर्स जो था वो किसको डिनोट करता है, व्हील किसको डिनोट करता है एंड स्तूपास जो हैं वो किसको डिनोट करते हैं। देन हम मूव करते हैं अपने सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। टीचर जो थे फर्स्ट टीचर गौतम बुद्धा के कौन थे? ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो ये बहुत बार पूछा भी गया है। उदारका रामपुत्रा, निमंतिनाथ, अलारा कालमा या वासुपूज्या। सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option B, that is Alara Kalama. Nalanda university is located at Bengal में, गुजरात, बिहार या उड़ीसा। सो मैंने आपको कुछ इम्पोर्टेंट एक यूनिवर्सिटीज़ एंड कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें भी करवाई थी जो कि बुद्धिस्ट टाइम में हुई थी। तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो है वो बुद्धिज़्म से रिलेटेड है। सो ये यूनिवर्सिटी कहाँ पे लोकेट है? सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option C, that is Bihar. Where was the third Buddhist council held? Third Buddhist council कहाँ पे हुई थी? वैशाली में, कुंडलवना में, राजगृह या पाटलिपुत्र। सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी। तो option D that is Pataliputra. तो आपको इसका पैटर्न का भी पता होना चाहिए कि कौन थे पैटर्न एंड जो इसके हेड थे वो भी पता होना चाहिए आपको एंड इसका ईयर। सो आपको चारों जो कौंसिल्स हैं उसका पैटर्न, हेड और ईयर तीनों पता होना चाहिए। देन है Hinayana literature was written in which language? Pali, Prakrit, Sanskrit या इनमें से कोई भी नहीं। सो, इसमें वो क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है इन केस हमसे अगर कुछ छूट गया होगा। सो मैंने इसमें कवर करने की कोशिश की है पूरी। यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं जैसे हिनायना लिटरेचर किस लैंग्वेज में लिखी गई है, कुछ ऐसे टॉपिक्स अगर रह गए होंगे तो इस क्वेश्चंस में ही वो कवर हो जाएंगे। तो हिनायना जो लिटरेचर है वो पाली लैंग्वेज में लिखी गई है। तो इसका आंसर है option B. Which book has been written by Megasthenes? Megasthenes ने कौन सी बुक लिखी है? पुराना लिखी है, दीपावंसा लिखी है, इंडिका लिखी है या option B that is Dipavamsa लिखी है। सो, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है option C that is Indica. Gautam Buddha ji जो थे वो कहाँ पे पैदा हुए थे? सारनाथ में, कुशीनगर, लुम्बिनी या वल्लभी, इन चारों में से कौन सी जगह में वो पैदा हुए थे?
तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option C that is Lumbini. आपको इसका ईयर भी पता होना चाहिए कि गौतम बुद्धा जी जो पैदा हुए थे उसका ईयर क्या था। The symbol of Mahavira was, Mahavira का सिंबल क्या था? लायन, टाइगर, एलिफेंट या फिश? सो इसका करेक्ट ऑप्शन है option A that is lion. Lion उनका सिंबल था। तो कुछ आपसे ऐसे स्टैटिक क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं कि गौतम बुद्धा ने निर्वाणा कौन सी एज में लिया था? 45, 34, 35 या 25। सो ये तो आपको मैंने बताया भी था। तो option C is correct, that is 35। The first sermon of Gautam Buddha was at, first sermon जो था गौतम बुद्धा का वो कहाँ पे हुआ था? लुम्बिनी में, कुशीनगर में, सारनाथ में या पाटलिपुत्र में? सो आंसर इसका है सी, सारनाथ में उनका जो था फर्स्ट सरमन हुआ था। The Indian king oppose to Alexander, Alexander के अपोज कौन सा इंडियन किंग था? अम्भी, पोरस, धनानंद या चंद्रगुप्त मौर्य? सो इसका आंसर है ऑप्शन बी, पोरस उनके अगेंस्ट थे एंड अब अम्भी जो थे वो उन्होंने अलेक्जेंडर के साथ हाथ मिला लिया था। पोरस ने इनके साथ हाथ नहीं मिलाया था तो उन्होंने इसके साथ लड़ाई की थी। तो ये बहुत ज़्यादा ब्रेव थे, इनसे खुश होकर इन्होंने इनकी टेरिटरी इनफैक्ट और ज़्यादा टेरिटरी इनको वापस दे दी थी। देन है question 17, ancient times the earliest capital of Magadha kingdom was at. Magadha kingdom की कैपिटल क्या थी? पाटलिपुत्र, राजगृह, वैशाली या फिर वाराणसी? सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है option B that is Rajgriha. Who was the author of the Buddha Charita? Buddha Charita है जो वो किसने लिखी गई है? अश्वघोषा, नागसेना, नागार्जुना या वासुमित्र? सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है option A that is Ashvaghosha. Who is known as the Nigrantha Nataputta? Nigrantha Nataputta किसको कहा जाता है? गौतम बुद्धा को, नागार्जुना को, वर्धमान महावीरा को या शंकराचार्य को? सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है option C that is Vardhaman Mahavira ji को निगंता नाटपुरा भी कहा जाता है। तो आप इसको याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिकॉज ये जो मैंने क्वेश्चन लाए हैं ये आधे पी वाई क्यूज़ में हैं। सो ये पूछे गए हैं तो आपको याद रखना है। निगंता नाथपुरा जो हैं वो शंकर ये सॉरी वर्धमान महावीरा जी को बोला जाता है निगंता नाटापुरा।
Which was the first capital of Magadha? Magadha की फ़र्स्ट कैपिटल कौन सी थी? गिरिविराज, वैशाली, पाटलिपुत्रा या चंपा? सो, इसका आंसर है option A that is Girivraja. Gandhara school of art came into existence in Gandhara school of art जो था वो कब आया था? हिनायाना सेक्ट्स में, महायाना सेक्ट में, वैष्णवा सेक्ट्स में या शैव्या सेक्ट में? सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है option B that is Mahayana sect. तो आपको मैंने हिनायाना और महायाना जो बुद्धिस्ट सेक्ट से इसके बारे में पढ़ा दिया है। Prabhas Giri is a pilgrim spot of, जो प्रभास गिरी है वो किसका पिलग्रिम स्पॉट है? बुद्धास का है, जैन का है, सेवतीस का है, वैष्णवतास का है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है जो प्रभास गिरी है वो जैन का है, that is B इसका ऑप्शन है। Vikramshila Mahavihara was establish by the ruler. जो विक्रमशिला महावीरा है वो किसने एस्टैब्लिश किया गया था? कौन सी डायनेस्टी ने एस्टैब्लिश किया गया था? पुष्यभूति डायनेस्टी ने, बर्मन डायनेस्टी ने, सेंट डायनेस्टी ने या फिर पाला डायनेस्टी ने? सो, इसका करेक्ट ऑप्शन है विक्रमशिला जो महावीरा जी है उनको एस्टैब्लिश किया गया था बाय पाला डायनेस्टी। तो इसका ऑप्शन है option D. The Tripitaka Tripitaka was written in, जो त्रिपिटका है उसे किस लैंग्वेज में लिखा गया है? पाली, ब्राह्मी, खरतोष्टी या फिर संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option A that is Pali language में इसको लिखा गया है। Who among the following is known as the light of the Asia? किसको एशिया की लाइट कहा जाता है? जीसस क्राइस्ट को, लॉर्ड बुद्धा को, प्रॉफिट मोहम्मद या फिर ज़ारथुस्त्रा को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option B that is Lord Buddha को कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया। सो ये थे हमारे 25 क्वेश्चंस। होप आपके सारे क्वेश्चन जो है वो ठीक हुए होंगे अभी तक के। सो, आपने मुझे अपने मार्क्स कमेंट सेक्शन में बताने हैं कि किसके कितने मार्क्स आए हैं। सब आप लोग मुझे अपने जो मार्क्स हैं वो कमेंट सेक्शन में बताओगे। फिर then हम अपना जो नेक्स्ट लेक्चर है, नेक्स्ट वीडियो हम अपना लेके आएँगे origin of the Mauryan empire. हम मौर्यन एम्पायर पढ़ेंगे, हम कल मौर्यन एम्पायर पढ़ेंगे। सो, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्विज़ की ओर। सब तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अच्छे से और पढ़ते जाएं, मेहनत करते जाएं। सो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।